एक कक्षा में लड़के और लड़कियों का अनुपात यानी कि रेशियो पांच अनुपात आठ है, यानी कि प्रत्येक पांच लड़कियों पर लड़कों की संख्या आठ है। अगर कुल पैंसठ विद्यार्थी हों तो उनमें कुल कितनी लड़कियां हैं? ये काफी रोचक प्रश्न है। यहां लड़कों व लड़कियों का अनुपात यानी कि रेशियो दी गई है और उसके बाद हमसे पूछा गया है कि अगर कुल पैंसठ विद्यार्थी हों तो उनमें लड़कियों की संख्या कितनी होगी। तो वास्तव में हमें न केवल लड़कियों व लड़कों के अनुपात का ध्यान रखना है, बल्कि कुल विद्यार्थियों और लड़कियों का अनुपात भी जानना है। तो हम इस अनुपात को कैसे निकालेंगे? लड़कियों और लड़कों के अनुपात के रूप में एक अच्छा संकेत प्रश्न में दिया गया है कि अगर हर पांच लड़कियों पर लड़कों की संख्या आठ है तो हर पांच लड़कियों पर विद्यार्थियों की कुल संख्या क्या होगी? क्योंकि प्रत्येक पांच लड़कियों के लिए लड़कियों की संख्या पांच और लड़कों की संख्या आठ है, इसलिए कुल विद्यार्थियों की संख्या तेरह होगी। मैंने यहां सिर्फ पांच और आठ का जोड़ किया है, तो इस तरह कुल विद्यार्थियों और लड़कियों का अनुपात पांच अनुपात तेरह है। इसे एक और तरीके से भी समझ सकते हैं कि अगर आपको सभी विद्यार्थियों को तेरह के समूह में बराबर बांटना होता तो तेरह विद्यार्थियों के प्रत्येक समूह में पांच लड़कियां होती। तो अब मेरे विचार से हम ये जान सकते हैं कि लड़कियों की कुल संख्या क्या है, क्योंकि हमें बताया गया है कि विद्यार्थियों की कुल संख्या पैंसठ है, यानी कि यहां तेरह विद्यार्थियों का केवल एक समूह नहीं है, हमारे पास कुल पैंसठ विद्यार्थी हैं। तो पैंसठ में से तेरह के कितने समूह बनेंगे? तेरह से पैंसठ पर जाने के लिए आपको इसे पांच से गुणा करना होगा। पांच गुणा दस हुए पचास और पांच गुणा तीन हुए पंद्रह, ठीक है? इसलिए तेरह गुणा पांच हुए पैंसठ। तो वास्तव में आप ऐसा कह सकते हैं कि आपके पास तेरह विद्यार्थियों के पांच समूह हैं। इसलिए अगर आपके पास तेरह विद्यार्थियों के पांच समूह हैं और उनमें से प्रत्येक में पांच लड़कियां हैं, तो पांच से गुणा करने पर लड़कियों की कुल संख्या पच्चीस होगी। तो इस प्रकार दी गई जानकारी के आधार पर हमने हल कर लिया है कि प्रत्येक पैंसठ विद्यार्थियों में लड़कियों की कुल संख्या पच्चीस है।